अब ये एडवांस केसेस है, मतलब इसका मतलब ऐसा नहीं कि एडवांस केसेस Doppler Effect के मैं एडवांस केसेस अभी डिस्कस करने वाला हूं, तो इसका मतलब ऐसा नहीं कि एडवांस में आने वाले, मतलब जेई एडवांस में आने वाले केसेस नहीं है, नॉर्मल केसेस है, ठीक है। वो क्या है पता, देखो यहाँ पे कैसे क्वेश्चंस आ सकते हैं, थोड़े से अच्छे क्वेश्चंस कैसे आते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने एक दिया है, यहाँ पे वॉल है, वॉल, ठीक है। अब ये वॉल है, अब होगा क्या, यहाँ पे देखो क्या, आवाज नहीं आ रहा है क्या? आ रहा है ना, हाँ, तो किसी को तो इनऑडिबल कुछ तो लिखा। चलो यहाँ पे देख लो, एक वॉल है, ऐसा पकड़ लो कि यहाँ पे ये कार अपनी मूव कर रही है, ठीक है, और ये है अपना हॉर्न, हॉर्न यहां से बजाया, ठीक है। अब हुआ क्या, देखो होता क्या है, यहां से साउंड वेव जाएगा, ऐसे ऐसे जाएगा, और क्या होगा, और क्या होगा, यहां पे रिफ्लेक्ट होगा ना, वापस रिफ्लेक्ट होगा, वो, वो जो वेव होता है वो रिफ्लेक्ट होगा। तो अब देखो ध्यान में रखना, ये जो, जो वेव जा रहा है उसकी फ्रीक्वेंसी मैंने एफ नॉट की, तो जो रिफ्लेक्टेड फ्रीक्वेंसी होगी, जो बेसिकली क्या करेगा, जो वो वॉल रिफ्लेक्ट करेगा, वो क्या उसकी फ्रीक्वेंसी सेम ही होगी? ध्यान में रखना, वो फ्रीक्वेंसी रिफ्लेक्टेड फ्रीक्वेंसी सेम नहीं होगी, वो अलग हो जाएगी, ठीक है। तो जो रिफ्लेक्टेड फ्रीक्वेंसी, अब सपोज ये रिफ्लेक्टेड फ्रीक्वेंसी किसी ऑब्जर्वर ने सुन ली, तो एफ नॉट नहीं सुनेगा वो गाइस, वो एफ नॉट नहीं सुनेगा, वो अलग फ्रीक्वेंसी सुनेगा, वो फ्रीक्वेंसी कितनी होगी, ठीक है। तो जैसे मैंने यहां पे सपोज ऐसा लिख दिया कि यहाँ पे ग्रीन में मैं एक ऑब्जर्वर रखता हूं और बोला कि चलो ये जो ऑब्जर्वर है, इस ऑब्जर्वर ने अभी ये रिफ्लेक्टेड साउंड वेव सुना, तो ये फ्रीक्वेंसी कितनी होगी। तो ये फ्रीक्वेंसी के लिए क्या करना पड़ता है, देखो ये जो वॉल होता है ना, वॉल, इस वॉल को लेना होता है, इस वॉल को लेना होता है ऑब्जर्वर। देखो एक क्वेश्चन है, इस टाइप ऑफ क्वेश्चन, ये टाइप ऑफ क्वेश्चन है। तो वॉल को क्या लेंगे अपन, ऑब्जर्वर लेंगे। तो अब मुझे बताओ इस केस में, जैसे कि सोर्स जो है, इस केस में देखो ये कार उसके तरफ आ रही है, तो सोर्स उसके तरफ आ रहा है, तो मुझे बताओ वेलोसिटी, अब मुझे बताओ फ्रीक्वेंसी एपरेंट क्या होगी। अब मैं क्या करता हूं, जो फ्रीक्वेंसी एपरेंट फ्रीक्वेंसी होगी, that apparent frequency is nothing but what, reflected frequency. भाई मतलब जो, जो वॉल है ना, वॉल्स जो रिफ्लेक्ट हुई फ्रीक्वेंसी उसको वो लेंगे अपन, it is equal to क्या लेंगे, एफ नॉट इंटू क्या लेंगे, एफ नॉट इंटू क्या लेंगे, एफ नॉट इंटू क्या लेंगे, हाँ सी। अब, अब मुझे बताओ सोर्स है ना, सोर्स नीचे है, सोर्स उसके तरफ आ रहा है, तो क्या लेंगे, सी डिवाइड बाय क्या, सी माइनस वी एस। समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है। अब मुझे बताओ ये जो, ये जो रिफ्लेक्टेड फ्रीक्वेंसी है, वही जो फ्रीक्वेंसी यहां पे होगी, जो ऑब्जर्वर सुनेगा वो ऑब्जर्वर सुनेगा कौन सी फ्रीक्वेंसी, ये वाली फ्रीक्वेंसी, ठीक है। इसके एक छोटा सा मैं एग्जांपल देता हूं आपको, क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन जो वहां पे भी दिया हुआ है वो आप होमवर्क कर सकते हो। यहाँ पे मैं क्वेश्चन देता हूं, ऐसा पकड़ लेते हैं, ठीक है।
यहाँ पे देखो गाइस, यहाँ पे देखो, ये कार है, कार अपना हॉर्न बजा रही है, ठीक है, और यहाँ पे एक वॉल है और इस कार के ऊपर ही ये ऑब्जर्वर है। तो ये बेसिकली क्या है, ये ऑब्जर्वर है और ये जो है ये कार भी क्या है, सोर्स ही है, और दोनों कितने स्पीड से जा रही है, कितने स्पीड से जा रही है, वी से जा रही है। तो अब मुझे बताओ यहाँ पे ऑब्जर्वर दो टाइप के साउंड सुनेगा, दो टाइप के साउंड फ्रीक्वेंसी सुनेगा। एक क्या, जो डायरेक्टली यहां से इसके कान में जाएगी, बराबर ना भाई, यहाँ पे दो फ्रीक्वेंसी सुनेगा ना, एक फ्रीक्वेंसी कौन सी होगी जो डायरेक्टली इसके, डायरेक्टली इसके अंदर घुस जाएगी, दूसरी फ्रीक्वेंसी कौन सी होगी, ऐसे ऐसे जाएगी और क्या होगी, यहां से क्या होगी, रिफ्लेक्ट होके आएगी, और रिफ्लेक्ट होके आए वाली फ्रीक्वेंसी भी ये ऑब्जर्वर सुनेगा। समझ में आ रहा है क्या? तो अब बोला है कि जो रिफ्लेक्ट होके, अब मेरे को डायरेक्ट वाली फ्रीक्वेंसी सुननी ही नहीं है। मेरा क्वेश्चन क्या है कि ये जो वॉल से रिफ्लेक्ट होके जो फ्रीक्वेंसी आई, तो कितनी फ्रीक्वेंसी, अब ये वाला जो ये वेव अंदर जाएगा तो बोला है कि what is the apparent frequency, actual frequency क्या होगी जो ऑब्जर्वर सुनेगा। तो पहले तो मुझे बताओ, मुझे पहले क्या निकालना पड़ेगा, मुझे पहले क्या पता है, ये फ्रीक्वेंसी तो एफ नॉट है, जो एक्चुअल सोर्स निकाला है वो फ्रीक्वेंसी एफ नॉट है, तो मुझे पहले क्या निकालना पड़ेगा, एफ आर निकालना पड़ेगा। एफ आर की वैल्यू कितनी हुई, एफ आर की वैल्यू कितनी हुई, रिफ्लेक्टेड फ्रीक्वेंसी पहले निकालनी पड़ेगी, वो कितनी हुई, एफ नॉट इंटू क्या होगी, C minus C minus C divide by C minus V S. C minus V S मतलब अभी ये जो वी लेते हैं मैं, यहाँ पे वी लेता हूं मैं, ठीक है, क्योंकि वी ही दिया है। समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है, पहले वो बताओ। अब मुझे बताओ ऑब्जर्वर जो है, ऑब्जर्वर, अब मुझे बताओ ऑब्जर्वर का भी स्पीड कितना है, ये जो ऑब्जर्वर है उसका स्पीड कितना है, वो भी तो वी है ना, क्योंकि वो कार के ऊपर ही बैठा है। अब ऑब्जर्वर तरफ जा रहा है, मुझे बताओ जो साउंड वेव आ रही है, वेव आ रही है, ऑब्जर्वर उसके तरफ जा रहा है, तो फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी या कम होगी, फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी या कम होगी, फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, राइट। तो मतलब जो एफ एपरेंट जो फाइनली सुनाई दिया वो क्या होगा, रिफ्लेक्टेड फ्रीक्वेंसी, जो अभी क्योंकि जो, जो वेव आ रही है रिफ्लेक्टेड फ्रीक्वेंसी इनटू क्या करेंगे अपन, सी। अब ये ऑब्जर्वर है, ऑब्जर्वर का स्पीड क्या करते हैं अपन, इधर क्या करेंगे, प्लस करेंगे, तो C plus V divide by C. समझ में आ रहा है? अब इसमें एफ आर की वैल्यू डाल दो तो आंसर क्या आएगा, एफ आर की वैल्यू यहाँ पे डाल दो ना, ये जो ये आया है इसमें एफ आर की वैल्यू डाल दो तो आंसर क्या आएगा गाइस, सी और सी कैंसिल हो जाएगा, तो मेरा आंसर फाइनली आएगा एफ नॉट इंटू क्या, C plus V divide by C minus V. समझ में आ रहा है क्वेश्चन, समझ में आ रहा है? तो ऑब्जर्वर ने जो फ्रीक्वेंसी सुनी ये एफ सुनी। एक क्वेश्चन समझ में, अच्छा क्वेश्चन था, मतलब अच्छा क्वेश्चन मतलब थोड़ा सा रिफ्लेक्टेड साउंड वाला क्वेश्चन। ये एडवांस पहला एक केस हो गया अपना। सेकंड केस देख लो यहाँ पे। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या है, अब ऐसा पकड़ लो कि एक कार है या एक सोर्स है जो ऐसे जा रहा है, ठीक है, ये सोर्स ऐसे जा रहा है, इसकी वेलोसिटी है सपोज कुछ v1, ठीक है, एक सोर्स ऐसे जा रहा है, इसकी वेलोसिटी v1 है और यहां पे ऑब्जर्वर है, ठीक है, ऑब्जर्वर पकड़ लेते इसकी वेलोसिटी v2। अब मुझे बताओ दोनों सेम डायरेक्शन में है क्या? यहां पे दोनों सेम डायरेक्शन में नहीं है, अलग अलग डायरेक्शन में। तो इस केस में क्या होगा? तो इस केस में क्या होगा, सपोज जैसे ही जिस टाइम पे यहां से साउंड निकला तब उसकी वेलोसिटी कितनी थी, इसके सोर्स की वेलोसिटी कितनी थी, v1 थी, ये सोर्स है। अब इस टाइम पे अब ऐसा क्या करने का पता है, इन दोनों का लाइन ऐसे ज्वाइन करने का, ठीक है। तो अब मुझे बताओ ये जो एंगल है ये एंगल थीटा ले लिया, तो इसका स्पीड यहां पे कितना होगा, v1 क्या होगा, कॉस थीटा होगा। तो वेलोसिटी ऑफ सोर्स क्या हो गया, वेलोसिटी ऑफ सोर्स क्या हो गया, v1 cos theta हो गया, राइट। अब मुझे बताओ जब ये एक्चुअल साउंड यहां से निकलेगा तो क्या ऑब्जर्वर वहां यहां पे रहेगा क्या? मुझे बताओ ऑब्जर्वर यहां पे रहेगा क्या? नहीं ना, ऑब्जर्वर कहां पे रहेगा, कहीं ना कहीं पे कहां पे रहेगा, नीचे रहेगा। ऑब्जर्वर कहीं पे यहां पे था, वो तो उसने ट्रैवल किया जो भी है, लेकिन जब उसने वो उसने साउंड को लिया, मतलब उसने साउंड को सुना, तब उसकी स्पीड कितनी है, v2 है। तो मुझे बताओ ये कंपोनेंट कितना हो जाएगा, ये सपोज एंगल थीटा, ये एंगल थीटा नहीं है, 90 माइनस थीटा हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो कंपोनेंट है वो कितना हो जाएगा, v2 क्या साइन थीटा हो जाएगा। अब v2 को मैंने ऐसा लिया, आप ऐसा भी ले सकते हो, तो v2 sine theta फिर बाहर आ जाएगा, जो भी है, एक केस में ऐसे ही डिस्कस कर रहा हूं, ठीक है। अब मुझे बताओ ये जो हो जाएगा ये वेलोसिटी ऑफ क्या हो जाएगा, वेलोसिटी ऑफ ऑब्जर्वर हो जाएगा। अब मुझे बताओ मेरी फ्रीक्वेंसी, यहाँ पे जो मेरी फ्रीक्वेंसी एफ एपरेंट होगी, तो एफ एपरेंट फ्रीक्वेंसी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एफ नॉट इंटू कितनी हो जाएगी, दोनों एक दूसरे के तरफ आ रहे, सोर्स भी और ऑब्जर्वर भी, तो दोनों की वजह से बढ़ेगी। तो क्या करेंगे अपन, सी दोनों के वजह से बढ़ेगी तो क्या होगा, ऊपर कौन सा साइन आएगा, प्लस क्या आएगा, we to sine theta, और नीचे क्या आएगा, सी, यहां पे इसके वजह से भी बढ़ेगा तो क्या आएगा, minus V one cos theta. समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है? मुझे बताओ यही स्पीड, यही we to speed, ये यही we to speed suppose इधर होता, we to ऐसे होता, तो यहां पे क्या आता, प्लस की जगह यहां पे क्या आता, माइनस आता ना। तो वो तो आप कर सकते हो ना, वो तो आपको भी पता ही है कि एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं। बस बेसिकली क्या करने का, line joining source and observer करने का और उन दोनों का वेलोसिटी देखने का, इतना ध्यान में रखना, ठीक है। तो ये भी एक केस देख लो, ये भी केस मतलब क्या, ये भी एक अच्छे क्वेश्चन ही है, एडवांस केस टू। बस इससे ऊपर तो अलग अलग क्वेश्चंस तो नहीं आएंगे, ये मैंने केस टू लिख दिया, सारे केसेस मैंने डिस्कस कर चुका हूं मैं, ठीक है, जो जो क्वेश्चंस बन सकते हैं।